सास हो तो ऐसी, साधी को कुछ ही दिन हुए थे, और आज कामवाली भी नहीं आई, इसलिए पिरिया बरतन दोने लेगी, दोते दोते उसके हाथ से कांच का कप नीचे गिर कर तूट गया, कप तूटते ही वै डरने लगी, कि उसकी सास अब बाते सुनाएगी, आवाज से सास तोड़ती आई, और बोली, बेटी, क्या हुआ, पिरिया बोली, मा पता नहीं, ध्यान रखते हुए भी, कैसे मेरे हाथ से कप नीचे गिर गया, सास बोली, बेटी चिंता ना कर, कभी तो फूटा है, तुम्हें चोड तो नहीं आई, और भले ही इसके कितने ही टुकडे क्य पर मेरी बेटी के दिल के टुकडे नहीं होने चाहिए, मेरी बहुसे महंगा है क्या ये कप, और हाँ, तुझे अभी ये सब करने की क्या जरूरत है, महंदी भी नहीं उतरी, अभी तेरे हाथों से, अभी तुम मेरे बेटे के साथ, ज्यादा से ज्यादा समय बिताओ, और पर दूसरे को समझो सास ने अपनी बेटी को बुलाया और कहा पिर्यंका इधर आकर अपनी भावी का ख्याल रखो अभी इस घर में नई नई आई है पिर्यंका ने कहा हा मा सास फिर बहु से बोली सुरू में तुम मुझे अपनी मा ही समझना मुझे भी तुम्हारा दिल जीतना है सास बनकर नहीं मा बनकर देखते देखते पिर्या की आँखों में खुसी के आँसु आ गई छल छला गई उसकी आँखे और सास के पैरों में गिर कर बोली मैंने एक मा छोड़ी तो दूसरी नहीं मा पाई बलकि आप मेरे मा से भी ज़्यादा ममता मेरे लिए रखती हो यदि घर में एक अप टूट जाता तो मा भी दो बाते कहे बिना नहीं रहती आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले धन्यवाद